अस्सलाम वालेकुम। आज मैं लेकर आई हूँ बहुत ही क्रिस्पी, यमी, क्रीमी और डिलीशियस से Chicken Pie. इफ्तार हो या ईद, हाई टी हो या बर्थडे पार्टी, बच्चों का लंच बॉक्स हो या फिर रिश्ते वाले देखने आ रहे हो, तो ये Chicken Pie बना के उनको इम्प्रेस करने का बेस्ट ऑप्शन है। Otherwise it will be a great combo with evening tea और a cup of coffee. So let's start the recipe. इसके लिए जो Ingredients चाहिए वो नोट कर लें। सबसे पहले इसके लिए हम बनाएंगे creamy chicken filling. Butter add कर दूंगी और इसको मेल्ट कर लेंगे। अब ये बटर मेल्ट हो गया। अब इसमें ये Maida ऐड कर देंगे और इसको हल्का सा भून लेंगे बटर के साथ। अब इसमें ये जो अनियन हमने चॉप करके रखी हुई थी ये ऐड कर देंगे और इसको मिक्स कर लेंगे। बस अनियन भी हल्की सी हमने सौते करनी है। ये हो गया। अब इसमें हम डालेंगे दूध। रेगुलर इसको चलाते रहना है और हम डालेंगे इसके अंदर ये Black Pepper, Garam Masala और नमक। बीट कर लें ताकि इसमें कोई लम्स ना बने और ये आहिस्ता आहिस्ता गाढ़ा होना शुरू हो जाएगा क्योंकि इसके अंदर Maida डाला है। अब ये हमारी सॉस जो है वो बिल्कुल रेडी हो रही है। ठीक है, ये इसका टेक्सचर है, थोड़ी सी ये गाढ़ी हो गई है। इस स्टेज पे इसके अंदर हमने ये चिकन ऐड कर देना है, ये मशरूम्स और ये हरा धनिया और थोड़ी सी ग्रीन चिलीज। चम्मच इसका चलाते रहना है और आंच जो है वो चूल्हे की आपने स्लो रखनी है।
इसके अंदर आप कोई भी वेजिटेबल्स भी ऐड कर सकते हैं। जब ये ठंडी हो जाएगी तो इसका इस तरह का टेक्सचर हो जाएगा, ठीक है। ये थोड़ा इसकी थिकनेस आ जाएगी इसके अंदर। pie maker है मेरे पास, ठीक है। इसके अंदर एक वक्त में 4 बन जाते हैं। ये pie maker अगर आपके पास नहीं है तो आप सिंपल ये कप केक्स वाली जो ट्रे होती है ये ले लें, और इसके अंदर भी 2 तरह के आप कटर ले लें, और फिर एक बड़ा और एक उससे थोड़ा सा छोटा। अब जिस तरह इसके बनाने के लिए इसमें इसके pie maker के साथ ही ये 2 कटर्स हैं, तो एक जो है वो बड़ा वाला है जो बेस में नीचे इसका लगेगा, और एक जो है वो ऊपर इसकी कवरिंग के लिए है। तो ये इस तरह से दो, कोई भी आप बॉटल के ढक्कन ले सकते हैं, कुछ भी इस तरह का आप ले सकते हैं अगर आपके पास ये कटर ना हो। ये शीट्स ली हैं, इसके अंदर 12 शीट्स होती हैं। ये रेडीमेड पफ पेस्ट्री की शीट्स हैं, ये आपको इजीली अवेलेबल होंगी फ्रोज़न सेक्शन में, ठीक है। ये आप 1 बाय 1 ये अलग अलग हो जाती हैं। ये मैंने एक अलग करके रखी हुई है। अब इसको हम ये कटर से कट करेंगे, ये फिर एक और ये जो है ना नीचे वाली बेस है, ये बड़े साइज़ की है। और इसी तरह साथ ही मैं ये छोटा वाला भी कट कर देती हूँ, ये इस तरह से ये हो गया, ठीक है। अब हमने सबसे पहले ये बड़े वाले उठा लेना है। ये देखिए आराम से बाहर आ जाते हैं इस तरीके से, और इसको हम इधर नीचे इसकी बेस में मैं इसको सेट करूँगी। साइड में इसको इस तरह दबा दबा के प्रेस करेंगे हल्का सा, तो ये हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से इसको सेट कर लेंगे और फिर इसके अंदर ये चिकन फिलिंग ऐड करेंगे, ऑलमोस्ट 2 टेबलस्पून। ये हमने फिलिंग लगा दी। अब इसके बाद हम ये जो छोटे सर्कल हमने काटे थे इससे हम इसको बंद कर देंगे। और ये पफ पेस्ट्री के जो कॉर्नर्स बचेंगे इसको आपने बिल्कुल ज़ाया नहीं करना। इससे मैं आपको एक बहुत अमेजिंग रेसिपी बताऊंगी।
अब इसको एंड पे हम ब्रश करेंगे एग के साथ।
pie maker में ये 10 मिनट्स में बेक हो जाएगा, और अगर आप ओवन में रखते हैं तो इसको 180 डिग्री पे 15 मिनट्स के लिए आपने रखना है।
अभी देखें कितना अच्छा इसका गोल्डन ब्राउन सा कलर आ गया, ज़बरदस्त किस्म का। अब इसको मैं निकाल लूँगी, कांटे से उठाया इस तरह, और ये सारे इस तरह डिश आउट कर लेंगे। मैंने इसके अंदर चिकन की फिलिंग की है। आप इसी तरह से एप्पल pie भी बना सकते हैं। देखिए ये रेडी हो गए हैं और बहुत मज़े के क्रिस्पी क्रिस्पी ये बने। इसको कट करते हैं।
कितना ज़बरदस्त ये क्रंची सा रेडी हो गया है। क्रस्ट भी इसकी बहुत इवनली बेक्ड हुई है और चिकन की फिलिंग तो लाजवाब है। आप भी ये Chicken Pie बनाएं और इसको गरम गरम सर्व करें with sauces of your choice. मज़े करें और करवाएं। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको लाइक करें और शेयर करें अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। मेरे चैनल कबाब एंड बिरयानी कुजीन को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और साथ में इस बेल आइकन को प्रेस करने से आपको मेरी वीडियोस की अपडेट मिलती रहेगी। Thanks for watching, take care, अल्लाह हाफिज़।